Hello my dear students, तो आज का क्लास जो हमारा है वो है tense के बारे में। तो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे tense को। किसको सीखेंगे? Tense को। ओके दोस्तों, तो असल में सबसे पहली बात तो ये है कि tense कितने टाइप्स के होते हैं, यानी कि how many types of tense. Okay, तो अगर इसकी बात किया जाए तो there are there are three types of tense, there are three types of tense, there are three types of tense. अब ये थ्री टाइप्स ऑफ tense क्या क्या होते हैं? तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो होता है दोस्तों वो होता है present tense. ओके, क्या होता है? Present tense, ठीक है। और उसके बाद जो होता है वो होता है पास्ट tense. कौन सा होता है? Past tense. और थर्ड नंबर में जो होता है वो होता है फ्यूचर tense. ओके, तो हमने अभी क्या सुना और क्या सीखा? There are three types of tense. एक तो present tense, दूसरा पास्ट tense और तीसरा फ्यूचर tense. तो दोस्तों present tense क्या होता है, हम उसको पहचानेंगे कैसे और उसको बनाने का तरीक़ा क्या है, मतलब किस तरह से बना सकते हैं। तो अगर बात करें present tense की दोस्तों, अगर present tense की बात किया जाए तो present tense भी चार तरह के होते हैं। जिस तरह से tense आपका तीन तरह से है, मतलब tense के जिस तरह से तीन टाइप्स हैं, उसी तरह से present tense के भी चार टाइप्स हैं। present tense के भी चार टाइप्स हैं। उसी तरह से पास्ट tense के भी चार टाइप्स हैं और फ्यूचर tense के भी चार टाइप्स हैं। ठीक है दोस्तों, अब present tense के जो चार टाइप्स हैं वो क्या सब है? तो present tense के जो चार टाइप्स हैं वो है फर्स्ट में present indefinite tense. क्या है दोस्तों? Present indefinite tense. और सेकंड में है present imperfect tense, present imperfect tense. और थर्ड में है present perfect tense. और फोर्थ नंबर में जो आपका है वो है present perfect continuous tense, perfect continuous tense. तो अभी तक हमने क्या सीखा? There are three types of tense, there are three types of tense. वो क्या सब हैं? Present tense, past tense, future tense. And there are four types of present tense. क्या क्या? तो present indefinite tense, present imperfect tense, present perfect tense और present perfect continuous tense. Okay दोस्तों, अब बात आती है कि present indefinite tense जो है भाई इसको हम पहचानेंगे कैसे? How to recognise present indefinite tense, how to recognise present indefinite tense. तो दोस्तों ज़्यादा सोचने वाली बात तो नहीं है, और इसको पहचानेंगे कैसे? तो present indefinite tense में अगर हिंदी सेंटेंस की बात किया जाए, मतलब अगर हिंदी के वाक्य की बात किया जाए, तो कभी भी हिंदी के जो वाक्य होते हैं उसके अंत में लगा रहता है ता है, ते है, ती है एंड ता हूँ। ये बात आप लोग याद रखेंगे, तब जाके आप present indefinite tense अगर हिंदी के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू हिंदी सेंटेंसेस, उसके हिसाब से अगर हम पहचानना चाहें, उसके हिसाब से अगर हम उसको जानना चाहें, तो आप ढूंढिए ता है, ते है, ती है और ता हूँ। अगर ये लगा रहेगा तो समझ लीजिए कि आपका सेंटेंस present indefinite tense में है। किसमें है? Present indefinite tense में है। लेकिन अगर ये present indefinite tense में है तो फिर इसको इंग्लिश में कैसे पहचानेंगे? How to recognise in English of present indefinite tense, मतलब present indefinite tense को हम इंग्लिश में कैसे पहचानेंगे, इंग्लिश सेंटेंसेस में कैसे पहचानेंगे? ये तो हो गया हिंदी का, है ना, हिंदी सेंटेंसेस का ये हो गया। अब इंग्लिश सेंटेंस में कैसे पहचानेंगे? तो दोस्तों इंग्लिश सेंटेंस में क्या होता है, present indefinite tense को अगर इंग्लिश सेंटेंस में पहचाना जाए तो ये होता है कि या तो उसके साथ we one रहेगा या फिर वी फाइव रहेगा। मतलब अगर वर्ब का या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहेगा सेंटेंस में, या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहेगा या फिर वर्ब का फिफ्थ फॉर्म रहेगा, या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहेगा या तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म रहेगा। मतलब या तो we one अगर बात किया जाए गो, कम, प्ले, ओके, अगर इसी का फिफ्थ फॉर्म बनाया जाए तो गोज, कम्स, प्लेज, ओके। तो ये present indefinite tense में या तो आपका we one रहेगा या फिर वी फाइव रहेगा। क्या वर्ब, वर्ब आपका या तो we one रहेगा या फिर वी फाइव रहेगा। लेकिन बात यहाँ पे आती है कि भैया कि we one कहाँ रहेगा और वी फाइव कहाँ रहेगा।
बात यहाँ पे अटक जाती है। तो अगर आपसे कोई पूछे भैया बताइए कि we one कब रहेगा और वी फाइव कब रहेगा, तो सिंपल सी बात है, अगर we one रहे तो आपका जो है सब्जेक्ट आपका होना चाहिए first person and second person, चाहे वो सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो। और थर्ड पर्सन आपका प्लूरल होना चाहिए, थर्ड पर्सन आपका प्लूरल होना चाहिए, ना कि सिंगुलर। अगर आई है यानी कि फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, सेकंड पर्सन सिंगुलर है, तब तो तब भी आपका जो है we one लगेगा। क्या लगेगा? We one, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा रहेगा। सपोज एक सेंटेंस मैं आपको बताता हूँ, जैसे I eat a mango, I eat a mango. अब देखिए इसमें वर्ब का क्या फॉर्म लगा है? फर्स्ट फॉर्म लगा है, मतलब पहला फॉर्म लगा है, वर्ब का पहला रूप लगा हुआ है, है ना। अब मैंने यहाँ पे क्या कहा, first person, first person singular है, अकेला है, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, अकेला है। जब सिंगुलर रहेगा, अकेला रहेगा, इसका मतलब क्या हो गया भाई, ये सेंटेंस जो है present indefinite tense में है। किसमें? present indefinite tense में है। हिंदी में तो पता चल गया कि ता है, ते है, ती है, ता हूँ रहेगा, तो present indefinite tense है, उसको कोई तो रोक ही नहीं सकता, समझ गए। अब अगर इसकी प्लूरल की बात किया जाए, अगर यहाँ पे हम लगाते हैं we come from Delhi, we come from Delhi, हम लोग दिल्ली से आते हैं, okay, we come from Delhi. तो भैया यहाँ पे जो वी लगा है ना, ये फर्स्ट पर्सन है। कौन सा पर्सन है? First person. We is a first person, okay. And जब we first person है तो कभी भी फर्स्ट पर्सन के साथ वर्ब में एस और एस नहीं लगता, वर्ब में एस और एस नहीं लगता। कब? जब सेकेंड, सॉरी फर्स्ट पर्सन रहेगा तो। और सेम रूल सेम कंडीशन ये अप्लाई होता है आपका सेकंड पर्सन में। सेकंड पर्सन ओनली आपका यू है, ओके, you second person है और यू का प्लूरल भी आपका यू होता है, ठीक है। तो अगर यू बोला जाए तो यू भी आपका सेकंड पर्सन है, singular number and plural number. अगर इस तरह का सेंटेंस दिया जाए तो you play hockey, you play hockey, आप हॉकी खेलते हैं, you play hockey, आप हॉकी खेलते हो, ओके। अगर ये सिंगुलर है, मैंने क्या कहा अभी कि you singular भी होता है और you plural भी होता है।
You singular भी होता है, you plural भी होता है। बात यहाँ पे समझने वाली है। अब बात करें थर्ड पर्सन की, तो थर्ड पर्सन में जो आता है मेरे दोस्तों वो आता है ही, she, it and किसी का एक ठो नाम आ जाएगा। ओके, एंड ये हो गया third person singular number. Third person singular number. अभी मैंने क्या कहा, अगर आपको इंग्लिश में present indefinite tense को पहचानना है तो आपको याद रखना पड़ेगा वर्ब फॉर्म्स का। या तो भी वन लगा रहेगा यानी कि वर्ब का पहला फॉर्म लगा रहेगा, या फिर वर्ब का फिफ्थ फॉर्म लगा रहेगा यानी कि पांचवा फॉर्म लगा रहेगा, यानी कि एस या एस वाला। तो अब मैंने तो कहा भी वन यानी जिसमें एस या एस नहीं लगता है वो तो मैंने बता दिया, फर्स्ट पर्सन रहेगा, सेकंड पर्सन रहेगा, थर्ड पर्सन प्लूरल रहेगा। ओके, लेकिन बी फिफ्थ यानी कि वर्ब का पांचवा फॉर्म कब लगता है, तो वर्ब का जो पांचवा फॉर्म लगता है मेरे दोस्तों वो लगता है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में। ही के साथ लगेगा, सी के साथ लगेगा, इट के साथ लगेगा, या किसी का एक ठो नाम रहेगा तो लगेगा। सपोज कि मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ आप लोगों के लिए, जैसे he eats a mango. Okay, अब यहाँ पे अगर हम इट्स के जगह पे इट दे देंगे, ये सरासर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ये सेंटेंस हमारा रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे थर्ड पर्सन है, he, he is a third person है ना, ही थर्ड पर्सन में है। जब ये ही थर्ड पर्सन में है तो वर्ब में एस लगेगा या फिर ई एस लगेगा। कब ई एस लगेगा वो आपको जो है वर्ड के अकॉर्डिंग है कि कौन सा वर्ड आप यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पे एस लगता है, कहाँ पे ई एस लगता है। इसके लिए आपको सिंगुलर एंड प्लूरल पढ़ना पड़ेगा, ओके, एंड वर्ब फॉर्म्स पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका थर्ड पर्सन। ये तो हो गया ही का, और सेम कंडीशन अप्लाई होता है आपका शी का। शी या फिर इट रहे तब भी इट में भी सेम कंडीशन अप्लाई होगा, सेम कंडीशन अप्लाई होगा ही she it में, या किसी का एक नाम रहेगा। सपोज कि हम ले लेते रामू, ओके, रामू, हाँ रामू प्लेज, रामू प्लेज, रामू खेलता है, रामू प्लेज, ठीक है, थर्ड पर्सन है, सिर्फ एक नाम है, ओनली वन नेम। जब एक ही आदमी रहेगा, एक ही पर्सन रहेगा तो वह में ऐसे एस लगेगा क्योंकि ये थर्ड पर्सन है। क्या है, थर्ड पर्सन है, ओके। अगर इसी जगह पे अगर दो ठो नाम आ जाए, जैसे रामू एंड श्यामू, तब यहाँ पे आपका प्लेज की जगह पे प्ले, क्या हो जाएगा, प्लेज की जगह पे प्ले, ओनली प्ले, ना कि एस वाला प्ले। समझ रहे बात को? तो ये टोटली है present indefinite tense को पहचाने की, पहचाने का तरीका, क्योंकि आपको इसमें पर्सन भी याद रखना है कि कौन से पर्सन में आपका सेंटेंस है, फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है या फिर थर्ड पर्सन है। फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है या फिर थर्ड पर्सन है। अगर आपका फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है, थर्ड पर्सन है तो, तो उसमें ध्यान रखने वाली बात है, फर्स्ट पर्सन रहेगा तो वह मैसेज नहीं लगेगा, सेकंड रहेगा तभी नहीं लगेगा। अगर थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन में आपको वह मैसेज लगेगा, लेकिन सिंगुलर प्लूरल वहाँ पे देखना पड़ेगा।
जब थर्ड पर्सन की बात आए तो वहाँ पे आपको सिंगुलर और प्लूरल देखना पड़ेगा, क्योंकि सिंगुलर प्लूरल पर ही डिपेंड है कि आपका tense बनेगा कैसे। ओके दोस्तों, चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये है present imperfect tense. तब तक मैं इसको क्या करता हूँ, हटा देता हूँ। अगर किसी को नोट करना हो दोस्तों नोट कर सकते हैं। ओके, तो ये तो था अपना present indefinite tense का। अब बात आती है दोस्तों present imperfect tense. कौन सा tense? Present imperfect tense. Present imperfect tense को आप कैसे पहचानेंगे? present imperfect tense को जो पहचानने का तरीका है मेरे दोस्तों वो ये है कि आप अगर हिंदी के सेंटेंस के अकॉर्डिंग पहचानना चाहते हैं, मतलब अकॉर्डिंग टू हिंदी सेंटेंसेस, मतलब हिंदी के वाक्य के अनुसार अगर आप समझना चाहते हैं तो आपको याद रखना होगा कि सेंटेंस के लास्ट में रहेगा रहा है, रहे हैं, रहा हूँ, ठीक है, ये लगा रहेगा रहा है, रहे हैं, रहा हूँ, या फिर रही है, या रही के साथ हूँ भी लग सकता है। ये याद रखना है आपको। अगर आप present imperfect tense की बात कर रहे हैं और हिंदी सेंटेंस को पहचानना चाहते हैं कि भाई ये हिंदी का सेंटेंस जो है ये कौन से tense में है, तो आपको याद रखना पड़ेगा कि अगर हिंदी सेंटेंस के अंत में आ रहा है रहा है, रहे हैं, रहा हूँ, या रही हूँ, या फिर रही है, इस तरह के अगर वाक्य आ रहे हैं, इस तरह के अगर शब्द आ रहे हैं सेंटेंस में, वाक्य के अंत में, तो समझ लीजिएगा कि ये present imperfect tense में। किसमें है दोस्तों? present imperfect tense में। ओके, अब तो ये तो हो गया हिंदी में, लेकिन बात आती है कि इंग्लिश में कैसे पहचानोगे भाई। present indefinite tense को present indefinite tense के इम्परफेक्ट यानी कि present imperfect tense को किस तरह से पहचानोगे, present imperfect tense को किस तरह से पहचानोगे इंग्लिश में according to English sentences. Okay, तो मेरे दोस्तों अगर इंग्लिश सेंटेंस के अनुसार पहचाना जाए तो इसमें सबसे पहले तो आपको यूज़ करना होता है am, is and are. Am, is and are, इसके साथ लगता है वर्ब का first form plus I N G form, मतलब टोटल मिला के ये हुआ कि be plus I N G form रहता है। क्या रहता है मेरे दोस्तों? बी यानी कि वर्ब का चौथा रूप रहता है। देखिए ये बात समझने वाली है, अगर आप यहाँ पे समझ गए तो present imperfect tense को चुटकी में पहचान लेंगे, चुटकियों में हल कर देंगे। कैसे दोस्तों? तो अगर इंग्लिश में पहचान रहे हैं तो याद रखिएगा कि एम, इज और आर यूज हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर एम, इज, आर तीनों में से कोई भी यूज हो रहा है सेंटेंस में और उसके साथ वर्ब का आईएनजी फॉर्म है यानी कि वी फोर, सपोज कि helping, playing, going, eating, laughing, अगर इस तरह के वर्ड अगर इस्तेमाल हो रहे हैं, यूजेस हो रहे हैं सेंटेंस में, तो समझ लीजिएगा कि present imperfect tense में है। किसमें है दोस्तों? present imperfect tense में है। ओके, अब बात करें कैसे, तो देखिए अब एम कहाँ लगेगा, इज कहाँ लगेगा और कहाँ लगेगा। अब यहाँ पे तो ये बात अटक जाती है, है ना, कि भाई एम किसके साथ लगेगा, इज किसके साथ रहेगा, आर किसके साथ रहेगा, वो डिसाइड करना है, है ना। तो एम ए सिंगल है, ये सिंगल ऐसा वर्ड है, इसको हेल्पिंग वर्ब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Helping verb. Am is are को क्या कहा जाता है दोस्तों? हेल्पिंग वर्ब। क्या कहा जाता है? हेल्पिंग वर्ब कहा जाता है। अगर हेल्पिंग वर्ब एम रहेगा तो याद रखिएगा उसके साथ एक ही आपका सब्जेक्ट रहेगा, आई। क्या रहेगा? आई। क्या रहेगा मेरे दोस्तों? आई रहेगा। क्या रहेगा? आई रहेगा। अगर हेल्पिंग वर्ब एम है तो उसके साथ रहेगा आई। क्या रहेगा? आई। लेकिन अगर इज है, इज के साथ बहुत सारा सेंटेंस, बहुत सारा रहेगा। क्या सब रहेगा? देखिए अगर इज रहेगा ना तो इसके साथ क्या सब रहेगा? इसके साथ रहेगा ही, शी, इट या किसी का एक ठो नेम ये रहेगा, तो उसके साथ क्या लगेगा? इज लगेगा। क्या लगेगा मेरे दोस्तों? इज लगेगा। अगर आर की बात किया जाए तो आर में सबसे पहली बात यह है कि वो प्लूरल में होना चाहिए। सब्जेक्ट आपका कौन सा होना चाहिए? प्लूरल। सब्जेक्ट कौन सा होना चाहिए? प्लूरल। मतलब या तो आपका आई के जगह पे वी रहेगा, इसके साथ यू रहेगा, इसके साथ दे रहेगा, या किसी दो पर्सन का नाम रहेगा, या किसी दो पर्सन का नाम रहेगा। अगर दो पर्सन का नाम है तब भी आपका जो है ये आर ही इस्तेमाल होगा। ओके मेरे दोस्तों, मतलब अगर एम रहेगा तो एम के साथ लगे, मतलब ओनली I रहेगा। आपका सब्जेक्ट अगर आई है तो आई के साथ लगेगा एम, आई के साथ क्या लगेगा? एम। लेकिन अगर आपका सब्जेक्ट ही है, शी है, इट है या किसी का एक नाम है, अगर एक नाम रहेगा तो लगेगा इज, मतलब ही के साथ भी इज लगेगा, शी के साथ भी इज लगेगा, और इट के साथ भी इज लगेगा, और किसी एक नाम के साथ भी इज लगेगा। लेकिन अगर आपका सब्जेक्ट we है, यू है या फिर दे है, तीनों कंडीशन में, या किसी दो पीपल का नाम है, दो से ज़्यादा पीपल्स के नाम है, तो दोस्तों उसके साथ लगेगा आर। क्या लगेगा? आर लगेगा। लेकिन वर्ब का आईएनजी फॉर्म ही इस्तेमाल होगा, इसमें ओनली वर्ब का फोर्थ फॉर्म ही यूज़ करना है आपको present imperfect tense में। present imperfect tense में ओनली आपको वर्ब का फोर्थ फॉर्म ही यूज़ करना है, अदरवाइज कोई फॉर्म यूज़ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए भाई ये तो हो गया सब्जेक्ट की बात। अब इसको ज़रा हम ले लेते हैं एग्जाम्पल के साथ, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए, है ना। एग्जाम्पल से बातें समझ में आती है बहुत ज़्यादा। जैसे कि अगर आई है, जैसे मैंने कहा I am Playing, I am playing, मैं खेल रहा हूँ। भाई आई है आपका सब्जेक्ट क्या है? आई। आई के साथ आपका हेल्पिंग वर्ब क्या है? एम। लेकिन मेन वर्ब क्या लगेगा? प्ले के साथ आईएनजी। प्ले के साथ क्या लगेगा मेरे दोस्तों? प्ले के साथ लगेगा आईएनजी फॉर्म, मतलब I am playing. उसी के साथ अगर ही है तो ही, ही के साथ लगेगा इज, ही के साथ क्या लगेगा? इज लगेगा। और शी के साथ भी क्या लगेगा? इज लगेगा। और अगर इट है तो इट के साथ भी इज लगेगा। लेकिन लास्ट में अगर ये जो आईएनजी फॉर्म, ये आईएनजी फॉर्म वैसे ही रहेगा, आईएनजी फॉर्म आपका चेंज होने वाला नहीं है, आईएनजी फॉर्म आपका चेंज होने वाला नहीं है। ये है present imperfect tense को पहचानने का तरीका, बनाने का तरीका। ये तो सिंपल ये बनाते जा रहे हैं, समझते जा रहे हैं। तो मेरे दोस्तों अगर समझ में आ रहा है आप लोगों को, अगर चैनल पे नए हैं तो बराए मेहरबानी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत ही समझ में आने वाली बात है। और अगर आप फेसबुक पेज पे हैं तो फेसबुक को फॉलो कर लें, ठीक है, ताकि नए नए वीडियो आपको मिलते रहें। चलिए आगे की बात किया जाए तो ये हो गया टोटल present imperfect tense को पहचानने का तरीका। अब आगे हम सीखेंगे कि प्रेजेंट perfect tense को कैसे पहचानेंगे। दोस्तों अगर इसको आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लें झट से, ज़रा मैं साइड हो जाता हूँ। ओके, तो डियर स्टूडेंट्स, हमने present indefinite tense को पहचानना सीखा, बनाना सीखा, present imperfect tense को पहचानना सीखा, बनाना सीखा। अब बारी आती है present perfect tense की। किसकी बारी आती है मेरे दोस्तों? Present perfect tense की। इसको कैसे पहचानोगे आप? अगर आप हिंदी सेंटेंस के अनुसार इसको पहचानना चाहते हैं तो इसके साथ लगा रहेगा चुका है, चुके हैं, चुकी हूँ या चुका हूँ, ठीक है, मतलब टोटली मिला के ये रहेगा चुका रहेगा, चुका, चुके, चुकी, चुका, चुके, चुकी। ये अगर है हिंदी सेंटेंस के लास्ट में तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका present perfect tense. क्या हो जाएगा? Present perfect tense. क्या हो जाएगा? Present perfect tense. तो मेरे दोस्तों ये तो हो गया हिंदी में पहचानने का तरीका, लेकिन अगर इसी को अगर इंग्लिश में पहचाना जाए तो इंग्लिश में कैसे पहचानोगे आप? तो इंग्लिश में पहचानने का तरीका यही है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको याद रखना पड़ेगा एक हेल्पिंग वर्ब का, किसका? हेल्पिंग वर्ब का और आपका मेन वर्ब का। ये दो ठो बात आप याद रख लिए ना तो आप present perfect tense को झटके से बना सकते हैं और झटके से पहचान सकते हैं। ठीक है, कैसे? तो इसमें हेल्पिंग वर्ब जो होता है वो आपका हैव या फिर हैज़, हैव या फिर हैज़, इसके साथ लगता है आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म, यानी कि have has रहेगा, उसके साथ वी थ्री लगेगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा। कौन सा फॉर्म लगेगा मेरे दोस्तों? वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा present perfect tense में, present perfect tense में।
लेकिन बात आती है कि दोस्तों हैव कहाँ पे लगेगा, हैज़ कहाँ पे लगेगा, क्योंकि वर्ब का थर्ड फॉर्म तो हमेशा लगेगा, चाहे हैव लगे या हैज़ लगे, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा ही लगेगा। लेकिन बात आती है हैव का यूज़ कहाँ करेंगे, हैज़ का यूज़ कहाँ करेंगे। तो दोस्तों हैव का यूज़ जो किया जाएगा फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन के साथ, चाहे वो सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो। सेकंड पर्सन के साथ चाहे वो सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो। थर्ड पर्सन के साथ अगर वो प्लूरल है तो, थर्ड पर्सन अगर प्लूरल है तो हैव का यूज़ करेंगे, अदरवाइज हैज़ का यूज़ करेंगे। ये बात याद रखिएगा। मैंने क्या कहा, हैव का जो यूज़ करेंगे मेरे दोस्तों फर्स्ट पर्सन चाहे वो सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो। लेकिन अगर सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, उसके साथ भी हैव लगेगा। थर्ड पर्सन अगर प्लूरल में है, मतलब दे या फिर दो पीपल, दो व्यक्तियों के नाम अगर आ रहे हैं तो उसके साथ भी हैव लगेगा। अदरवाइज जो बच रहा है उसके साथ लगेगा हैज़। अब क्या बच रहा है मेरे दोस्तों, वो बच रहा है ही, she, it, एक पीपल का नाम। ये हो गया थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर। तो मिला के बात ये समझ में आई कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हेल्पिंग वर्ब हैज़ यूज होता है और अदर जो सब्जेक्ट होते हैं उसके साथ हैव यूज होता है। लेकिन वर्ब का थर्ड फॉर्म सभी के साथ एक ही जैसा बर्ताव किया जाता है कि सभी में वर्ब का थर्ड फॉर्म ही यूज करना है, अदरवाइज कोई भी चीज़ यूज नहीं करना है। ओके मेरे दोस्तों, ठीक, जरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल है I had eaten. क्या है example? I had, sorry, I have eaten, I have eaten. देखिए आई है फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन के साथ लगेगा हैव, इसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, ईट का थर्ड फॉर्म क्या होता है? ईटन। ईट का थर्ड फॉर्म क्या होता है? ईटन होता है। ओके मेरे दोस्तों, अगर सेकंड पर्सन की बात किया जाए तो you have gone, you have gone, go went gone, go का थर्ड फॉर्म गोन होता है, यू हैव गोन। अगर थर्ड पर्सन की बात किया जाए तो ही, शी, ये दोनों के साथ लगा दो हैज, it के साथ भी लगा सकते हैं हैज, क्योंकि इट तो इसमें यूज़ नहीं होगा, क्योंकि इट जो है एक, आ, या तो निर्जीव होगा या फिर छोटे पदार्थ के लिए यूज़ होता है, ये तो किसी पर्सन के लिए यूज़ नहीं होगा। ओके, तो हम पहले ही शी का ले लेते हैं। He has, he has drink, drank, drunk. Okay, he has drunk या फिर she has drunk. यहाँ पे थर्ड पर्सन सिंगुलर में इसीलिए हैज़ का इस्तेमाल हुआ है। वही अगर थर्ड पर्सन प्लूरल में आ जाएगा, मतलब दे या फिर दो पर्सन का नाम आ जाएगा तो हैव हट के क्या हो जाएगा, सॉरी हैज़ हट के हो जाएगा हैव. ओके मेरे दोस्तों, तो ये टोटल हो गया कि आपको याद रखना है present indefinite tense में आपको याद रखना है, प्रेजेंट क्या याद रख, present indefinite tense में याद रखना है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कब लगेगा, जब सब्जेक्ट कौन सा रहेगा, फर्स्ट पर्सन में, सेकंड पर्सन में, थर्ड पर्सन से प्लूरल में रहेगा। लेकिन वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कब लगेगा, जब पर्सन, सॉरी आपका सब्जेक्ट रहेगा थर्ड पर्सन में, वो भी सिंगुलर नंबर में। ओके, present imperfect tense को कैसे पहचानेंगे, उसमें लगेगा एम, इज, आर और वर्ब का I N G form. M कब लगेगा, आई के साथ, इज कब लगेगा, ही she it के साथ, आर कब लगेगा, वी, you and they के साथ, एंड दो पीपल है तो उसके साथ आर का यूज लगेगा। ओके दोस्तों, चलिए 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 आगे बढ़ते आगे बढ़ते हैं। अब है आपका present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense, इसमें लगता है आपका has been, have been, has been, have been. क्या लगता है मेरे दोस्तों, या तो लगेगा हैज बीन या फिर लगेगा have been. क्या लगेगा, या तो हैज बीन लगेगा या फिर have been लगेगा, ये दो ही चीज लगेगा। और वर्ब का आईएनजी फॉर्म, वर्ब का आईएनजी याद रखिएगा, जब भी कंटिन्यूअस की बात आए, कंटिन्यूअस की समझ लीजिएगा आईएनजी आने वाला है। क्या आने वाला है, आईएनजी आने वाला है। कंटिन्यूअस जब भी आ जाए आईएनजी आने वाला है, चाहे वो प्रेजेंट में हो, पास्ट में हो, फ्यूचर में हो, जब भी कंटिन्यूअस की बात आए तो आईएनजी फॉर्म आने वाला है। ओके दोस्तों, तो have has been के साथ रहेगा आईएनजी फॉर्म। सपोज कि मैंने लिखा, लेकिन हैज बीन कब लगेगा, सेम कंडीशन आई के साथ, वी के साथ, यू के साथ, यू के साथ, दे के साथ लगेगा। Have been क्या लगेगा, दे के साथ लगेगा have been. लेकिन ही she it, यहाँ पे मैंने लिखा ही she it, इसके साथ लगेगा हैज बीन। इसके साथ क्या लगेगा मेरे दोस्तों, हैज बीन लगेगा। ओके, तो बात टोटल समझ में आई। ये टोटल हमारा है present tense के टोटली फंडामेंटल राइट्स कि हम लोग कैसे पहचानेंगे present indefinite tense यानी कि present tense को। present tense के four types, present indefinite, present perfect, present perfect, present perfect continuous. अगर present indefinite tense को पहचानना चाहते हैं तो आपको वर्ब फॉर्म याद करना पड़ेगा, क्योंकि ये वर्ब का वहाँ पे फर्स्ट फॉर्म यूज होता है या फिर फिफ्थ फॉर्म यूज होता है। फर्स्ट फॉर्म कब यूज होता है, या तो अगर आपका सब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन में है, सेकंड पर्सन में है और थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर में है, तो आपका वहाँ पे वर्ब का पहला फॉर्म यूज़ होगा। अगर वर्ब का पांचवा फॉर्म यूज़ हो रहा है तो समझ लीजिए कि आपका सब्जेक्ट या तो थर्ड पर्सन में है, सिंगुलर नंबर में है। ओके दोस्तों, present imperfect tense को कैसे पहचानना है, तो present imperfect tense में देखना पड़ेगा कि इसमें helping verb am is are रहेगा और वर्ब का आईएनजी फॉर्म रहेगा। ओके दोस्तों, तो अब एम किसके साथ लगेगा, आई के साथ। इज किसके साथ लगेगा, ही she it और किसी एक नाम के साथ। और आर किसके साथ लगेगा, वी के साथ, यू के साथ, दे के साथ। वी के साथ, यू के साथ, दे के साथ, एक से ज़्यादा पीपल आ गए तो उसके साथ। ओके दोस्तों, ये हो गए यहाँ imperfect का।
और अगर perfect की बात किया जाए तो perfect को पहचानने का तरीका है हैव हैज़ प्लस वर्ब का third form. Have has plus verb का थर्ड फॉर्म। हैव का इस्तेमाल कब होगा? हैव का इस्तेमाल होगा first person, second person, first person, second person, third person plural के साथ। लेकिन हैज़ का यूज़ होगा ही, she, it, यानी कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हैज़ का यूज़ होगा, लेकिन वर्ब का थर्ड फॉर्म सभी के साथ यूज़ होगा। लेकिन प्रेजेंट perfect कंटिन्यूअस की बात किया जाए तो हैव ही, हैज़ बीन और हैव बीन ये दोनों यूज़ होगा, वर्ब का आईएनजी फॉर्म यूज़ होगा। लेकिन हैव ये हैव बीन कब यूज़ होगा? तो first person, second person, third person plural number के साथ हैव बीन का यूज़ होगा। और अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में है तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हैज़ बीन का यूज़ होगा, लेकिन वर्ब का आईएनजी फॉर्म सभी के साथ लगेगा। ठीक है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पे हैं तो पेज को फॉलो करें एंड लाइक ज़रूर करें। Thank you.